कि दोस्तों आप से क्षमा चाहता हूं टेक्निकल प्रोब्लम के कारण कुछ टाइम के लिए आप से दूर होना पड़ा फिर आपके चर्णों में परनाम करता हूं आपके अंतर बैठी हुई वगवान की प्रमात्मा की शक्ति को पिश्वर को परनाम करता हूं आप शक्ति का पुंज हो सभी शक्तियां आपके अंतर में समाई हुई हैं जितने भी सिद्पुर्षों ने महापुर्षों ने तीरों ने फकीरों ने साधकों ने साधना किया उनको अपने अंतर में ही मिला है और उन्होंने बार बार हमें कहा है कि अंतर में ही भगवान को झूड़ो आज हम सेकेंड चक्रा के बारे में बात करेंगे स्वादिष्ठान चक्रा, इसको काम चक्रा भी कहा जाता है, ये नभी से लगभग दो इंच, धाई इंच, तीन इंच नीचे होता है, इसका जो कलर है, वो ओरेंज जैसा है, आप ने देखा ओरेंज के कलर में भी फर्क होता कहीं कहीं, इसी तरह अलग-लग व्यक्तियों में, अलग-लग चक्रा के कानकुष उपर नीचे हो जाता है, कभी-कभी जब सूर्या भगवान उदे होते हैं, जैसी सूर्या भगवान की थोड़ी सी पीलापन लिये होती है, संत्रे जैसी वैसा भी होता है, जैसे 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 चक्रा आपका एक्टिवेट हो जाता है, आपमें आतम विश्वाश बढ़ने लगता है, आपमें क्रेटर करने की शक्ती बढ़ने लगती है, आपमें दूसरों का भ़ला करने की शक्ती बढ़ने लगती है, आपमें गोल प्राक्त करने की शक्ती बढ़ने लगती है, जे संकल्प का चक्क्र है जे वचारों को क्रियात्मिक रूप देने का चक्क्र है संकल्प को सिद्धी देने वाला चक्क्र है जे देवताओं की देवी की सिद्धी देने वाला चक्क्र है कि अच्छी संतान की प्राप्ति का चक्र है कि ज्यादा डिटेल में नहीं जाओंगा दोस्तों मेडिटेशन भी करनी है कुछ बातें नेक्स्ट वीक में करेंगे कि इस चक्रा के देवता भग्वान ब्रह्मा जी है जो शक्ति है मां सस्वती जी है कहीं कहीं ऐसा वर्णन भी आया है कि इस चक्रा की स्वामनी मां काक्नी देवी जी है पर जो मैंने प्रेक्टिकल रूप से सीखा सित्पुर्षों के संत महात्मों के चर्णों में बैठ के सीखा आप लोगों के अनुवब से सीखा तो मां सस्वती जी की शक्ति का जहां निवास है क्योंकि जैसे किसी व्यक्ति को देखते हैं पता चलता है वो जिन लोगों का भी इस चक्रा का विकास हुआ देखा तो देखा कि महास्रस्वती जी की बहुत क्रिपा है इस चक्रा के एक्टिव नाह होने से आदमी अपनी क्रेटिव शक्ति खराब कर लेता है ऐसा कहें कि अपनी पूरी शक्ति को सब शक्ति को विलकुल शक्ति का महादाश कर देता है एंटिजन्ट होता है आपने दुनिया में देखा होगा है बहुत बच्चे हैं पढ़ते नहीं है स्टड़ी नहीं करते जैसे अर्जाम निज्रीक आने लगते हैं तो स्टड़ी करते हैं क्लास में स्गूल में कॉलज में युणिवर्श्टी में टॉप पर आ जाते हैं कभी-कभी उन लोगों का भी जे चक्रा एक्टिवेट होता है पर वहां जुरूरत है किसी अच्छे गुरुदेव की अच्छे गाइड की अच्छी परुदिश्की कि दस बारा साल की उमर तक जे चक्रा पास्ट लाइफ के कारण जितना एक्टिवेट होता है और कुछ घर का जो महौल है वाता वर्न उसके मताबुक होता बहुत अच्छा होता है उसके पिश्चार कभी-कभी इसकी नेक्टिव स्थिती बढ़ जाती है जिन लोगों का जे चक्रा एक्टिव नहीं होता अच्छी स्थिती में नहीं होता उनकी पूरी जिंदगी गोमने फ हैं पूरी पूरी जिंदगी हैं भौतक जिंदगी का पूसर पूठाने में निकल जाती हैं हा है ह Ну और चब वक्त बीच जाता है बिलकुल खाली हाथ होते हैं फिर उनको पता चलता है कि ना तो भौतक जिंदगी को एंज्युाय कर पाई और ना मि वह अध्यात्मक ग्रेटर होते हैं उनका चक्र होता है। कि एक्टर है। उनका जे चक्र एक्ट अज़ा चतव होता है। संगीत में जो सम्मेद में आगे जाने वाले और उनकी तो इतनी उरा बहुत बड़ी बड़ी हो जाती है। दोध naw कि गाइटों जिसराज जी जब वो स्टेज पे आते थे तो कुछ देर के लिए ध्यान करते थे और जैसे जैसे सुगीत में उतरते थे तो मैंने देखा कि उनके इस चक्रा का प्रवाल इस चक्रा की ओरा बहुत दूर तक फैल जाती थी क्योंकि वो साद की भी थे बहुत बड़े जिन वेक्तियों का जे चक्रा एक्किवेट होता है उनमें काम प्रविर्थी भी जादा होती है वो कभी-कभी आपको जिट सेक्स में इतनी शक्ती वेस्ट कर देते हैं कि उनको पता नहीं चलता कि क्या किया हम आए तब उनको लगत है कि हमने जिससे चाहा उससे दोस्ती होगी और आगे चलकर ऐसी भठकन आती है जिन्दगी में जब वक्त निकल जाता है फिर वोश आती है आपको इस चक्रा को एक्टिवेट करना चाहिए इससे ही आपकी संकल्प शक्ती बड़ेगी इससे ही आपकी विचार शक्ती बड़ेगी इससे ही आप संकल्पों को सिद्ध कर पाएंगे कि इस चक्रा का हमारे अग्या चक्रा का अमारे कंट चक्रा का बहुत बड़ा श्रीक है और यह दोस्टों फीज़िक partnerships की तरह है आप प्रति जिन करते हो तो चक्रा का बैलंस रहता है जब बीच में आप गाइव हो जाते हो तो फिर चे चकडा बिग्डने लग जाते हैं बैलंस नहीं बहन पाता और ट्रेट मिल की तरह पूरी जिंद्धगी निकल जाती है अब भागते रहते हो भागते रहते हो कहीं पहुंच नहीं बाते अगर आप जिंदगी में लाइफ में कहीं पहुंचना चाहते हो जिंदगी में कुछ करना चाहते हो आपके इस चक्रा का एक्टिवेट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसके ना एक्टीवेट ना हुने से कभी-कभी हीन भावना भी आ जाती है आप ने देखा उस बच्चों में बहुत जल्दी हीन भावना आती है बड़ों में भी आती है तब भी उनका यह चख्रा एक्टीवेट नहीं होता भगवान ने हमारे अंतर में जैसे हमने मुलाधार चक्र में बढ़ाया कि भगवान Ganesh ji की शक्ति माल अक़नी देवी जी की शक्ति rove second पर स्वाधिष्ठान चक्रा पर ब्रह्मा जी की शक्ति मास्रस्वती जी की शक्ति जो मा काकनी देवी जी का करना चाहते हैं करें का मा काकनी देवी जी की शक्ति का दिव्यास है यह शक्तियां दोस्तों हमारे श्रीर में हैं जैसे हमें महापुर्शों ने समझाया कि हमें अपने श्रीर की साधरा करनी है यह श्रीर हमारा मंदर है इस मंदर को आप अपने वचारों से ही प्युत्तर कर सकते हैं अच्छे काम करके ही प्रैक्टिकल ग्रूप से प्युत्तर कर सकते हैं आप इससे दूसरों का शीरवाद लेके प्युत्तर कर सकते हैं इसको आप अपने गुरुजी की क्रिपा से गुरु की गाइडन्स से ही इसको एक्टिवेट कर सकते हैं इससे ना तो दिये जला के कुछ बनेगा ना अगर्बत्ती से बनेगा ना प्रशाद रखने से बनेगा कि साधना की प्रकाष्टा है वो साधना का बाहरी सुरूप है वो बाहर से हम अंदर आते हैं जैसे हमने उस साधना को कर लिए साथ साथ में अंतर की साधना को भी करना है बाहरी साधना भी बहुत ज़रूरी है प आप अपने अंतर के साहथ एकाकार हो जाते हो आप अपनी लाइफ में प्रोग्रेस चाहते हो अपनी लाइफ में अच्छे गोल हासिर करना चाहते हो अपनी लाइफ में परिवार का पूरण सुख चाहते हो आप अपनी लाइफ में बच्चों का पूरण सुख चाहते हो बच्चों की अच्छी परवरिश चाहते हो तो प्रेगनेंसी से पहले ही इस चक्रा पर अक्टिवेट करें और जिनके बच्चे बड़े हो गए हैं अभी से ही इसको करें अगर आपके सेवन चक्राइश एक्टिवेट हो जाते हैं छे ही हो जाते हैं तो आपको किसी के मालग दर्शन की भी जुरूरत नहीं है आपकी शक्ति आपको गाइड करती हैं आपको मालग दर्शन देती है आप उस प्रमात्मा के उन शक्तियों के बहुत करी पर ये बात दोस्तों करने की है बिना कि ये बात नहीं चल सकेगी और इसका जो तत्तव है जल है जैसे मुलाधार चक्रा का तत्तव पृत्वी है बेश पृत्वी है इसका तत्तव जल है तो जैसे ही इस चक्रा के इंबैलेंस होता है कहीं तो आपको श्रीर में बहुत जल्दी विकार होता है किड़नी की प्रॉब्लम लिवर की प्रॉब्लम पिशाब संद्सबंदी बिमारियां जनर इंद्री की बिमारियां इसके कारण होने रखती है जैसे आप इसको अच्छा रखते हो साक्षी भाव से इसकी रख्षा करते हो तो आप इन सभी विवारियों से भी दूर हो जाते हो कि ऐसा भी मैंने मैसूस किया कि जैसे जे चक्रा जाग्रित होता है वो व्यक्ति आँख बंद करता है तो धर्ती के नीचे क्या है उसको दिखाई देने लगता है कि इंडिया में आज भी ऐसी स्थिति है कहीं कहीं देखते हैं जहां पानी है कि नहीं है तो कुछ सिद्ध लोग ऐसे बोल देते हैं जहां पानी है जहां नहीं है उनका भी चक्रा जाग्रित होता है ताप साध्रा में जाएं और साध्रा में जैसे जैसे आप जाएंगे तै तैसे तैसे आपको इस चक्रा का महत्रों पता चलेगा और मंतर साधना दोस्तों बहुत जुरूरी है कि मंतर साधना करते करते ही आप मेडिटेशन में पहुंच सकते हो गुरू क्रिपा हो जाए अलग बात है कभी कभी गुरू जहां सपर्ष करते हैं और आपका चक्रा जार्वेत हो जाता है पर आपकी रिसीविंग शक्ति चाहिए जब आप मंतर साधना नहीं करेंगे आपके आपकी साधना पूरी हो ही नहीं पाईगी जैसे आप मां का दिया जलाते हो फूल चड़ाते हो इससे बारी बाता वरन अच्छा हो जाता है आप साधना के लिए त्यार हो जाते हैं फिर आप ध्यान में बैठ जाते हो मंतर करते करते ध्यान लगता है आप मंतर की मंत्र है पर जहां जो मंत्र आपको बताया जाते हैं उस मुझे की रूप से सभी कर सकते हैं कुछ मंत्र बिना गुरु देख्षा के नहीं करने चाहिए तो आप जो आगे की गहराई की गाईटेंस है अपने पुझया गुरु देवजी से ले पर आपके अंदर प्यास पैदा हो जाएं आप साधना के लिए हंगरी हो जाएं आप रभु प्राक्ति के लिए पागल हो जाएं आप रभु की चर्णों में चले जाएं ऐसी मेरी प्रार्तना है ऐसी मेरी पोश्यश है आपको निश्चत रूप से जानना है कि सब शक्तियों के अधीन है इस चक्रा को अच अस्तय में सभी चक्रा के लिए ज्रूरी है कि आप बने क्रैपालू बने लिए करें अल्गौ करें पर दे है फिर अच्छी होती ही फिर नीचे आते हैं और ऐसे ही फिर पुरी जिंद्दगी उनकी निकल जाती है। आप किसी के साथ भी शर्टरता है त्याग देने उसको मन से माफी मांग रें मन इसको मार्व कर दें अगर कहीं जिंदिगी में पहुंच रहा है अगर आपका गोरी है कि शत्रु का इनाश करना है और बद्धी भी करते हो तो फिर ऐसी स्किति आएगी कि आपका इनाश हो जाएगा क्योंकि जो ग्रहमंड का वालक है जो प्रभु की शक्तियां है उस मां की शक्तियां है उनको तो जही लगता कि मेरे सादर को जही चाहिए तो वो दे देती है उसके मन में कोई फीर मेर फीमेल नहीं है उनकी दृष्टी में उनकी दृष्टी में कोई अमीर गरीब नहीं है उनकी दृष्टी में कहीं पे भी सुंदर्ता करूपता नहीं है उसकी दृष्टी में ना कोई धर्म है ना कोई देश है उसकी दृष्टी में सभी वाइड के लोग बराबर हैं और जो आप सोचते हो आप सोचते हैं उसका पूरे ब्रमन्द के साथ लिंक हो जाओगे और एक इश्ट देव रखें अपना ये भी सभी चक्रा के लिए जूरी है अभी कुछ बातें हम नेक्स्ट में करेंगे अभी हम इस चक्रा की साध्रा को शुरू करते हैं ये चक्रा जहां अब भी है तीन इंच नीचे धाई इंच नीचे मन में एक मिन्टे के लिए गनेश भगवान के मंतर का जात करें इस मंतर का इस चक्रा का मूल मंतर अवाम है वाम ने वामन में वामन में वामन में व्मनद थाफीव भार्मन वप दिए लिए ओğimने तपसे कोयो SCÌ सबने म्मन चर्मन चर्म भार्म ढूमन यही वाइök लिएाल के मैव That स्वेश खwing स enf Kalau Nacional से ख RPG तर भंत न भंत से वर कि वाम विए ता ही भंत भप सह वाल वह मनमा, वामन मा, वामनमा वामनमा, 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 मासा सुतीजिका वीट्यमंति, मंतर करते करते पुरा ध्यार आपको इस चक्रा वे रखना है वंवनमा, वनमा, ए मुझनमा, वंवनमा, वंवनमा. वमनमैं एमनमैं वमनमैं वमनमैं दीर दीरे मन में मंत्र का जाब करेंगे, रीड की हड़ी को सीधा रखेंगे. खो ऑे ढोेदी की हाया ही दीछे को सीध सीधा रखेंगे सैंसे हुच झाल्याव का जाब का यू्ज को सी अाब धूपिक्त Crommrei, है यु Caleb. ।बा आ unus दो दी की हाईको में साथ。 लुकत झाल्याव सावा है। हम्नайте हम आ खाह सही पुम्नबा मुमन खार ढ खिर हम खाह वब दो आब आमाइ, वब दो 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 आ मन में, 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 म का ध्यान करना कि इस शक्तियों का ध्यान करने से आपका प्रेजेंस और माइंड बहुत अच्छा होगा जो जल्दी भूल जाते हो बच्चे जल्दी भूल जाते हैं वो भी इस चक्रा का ध्यान करेंगे उनकी जाद्शक्ति बढ़ेगी प्रेजेंस और माइंड बढ़ेगा और ये चक्रा दोस्तों पैशन का है जो आपका पैशन है आप छोटी सी छोटी बात को अभी आपका जो भी आपके अंतर्बवान ने प्रेटो शक्ति दी है चाहे वो बागवानी की हो, खेती बाड़ी की हो, गाने की हो, पढ़ाने की हो, डान्स की हो, संगीत की हो, म्यूजक की हो, लिखने की हो, कव्ता की हो, गजल की हो, डेकोरेशन की हो, अंटीडियर डेकोरेशन की हो, वकालत की हो, आप मेडिकल में हो, कोई भी जो आपकी शक्ति है, वो शक्ति का विकास बहुत अच्छी तरह होता है, जो आप भी अपने प्रफेशन में स्पेश्लिस्ट होना चाहते हैं, बच्चों आप अपने प्रफेशन में नाम कमाना चाहते हो, तो आप ध्यान की दुनिया में आजाओ, मंतर साधना की क्लोज देने हैं, कुछ नहीं करना है, मैं आपको पैसा नहीं कहता हूँ के माला पकड़ देनी है, और दुनियादारी को छोड़ देना है, मैं तो कहता हूँ के दुनियादारी को और अच्छी तरह से उन्जॉय करना है, पूरण बहुत अक सुखों को प्रापत करना है, अ करते करते पूरण रूप से उस प्रमात्मा तक पहुंच जाना ऐसा ही ध्यान का एम है ध्यान का संकल्ब है स्ट्रिट्र विद्या का शक्ति कर्या का संकल्ब है आपको सुखों से माला माल होना है मुझ ऐसे सुखों से माला माल होते जाएं और बिल्कुल जुकते जाएं धर्ति को ना शोड़ें जो कभी-कभी कोड़ वाद चलती है उसको भी छोड़ें कल्जुक का प्रभाव है कभी-कल्जुक हम उस चक्र में आ जाते हैं पर नहीं आना है जैसे-जैसे आप इन बातों का पालण करोगे यह आपका चक्रा जागर्त होगा आप सोचेंगे मैंने जो सोचा था कैसे होने लगा आप सोचोगे और हो जाएगा आपको मांगने की भी चुरूरत नहीं पड़ेगी आप चाहोगे हो जाएगा आपकी चाहत कैसी है वो चाहत दोस्तों जब ऐसी होती जो सभी का भला होता है चाहत ऐसी जो सबका विकास चाहती है चाहत ऐसी कि सबको सुखी चाहती है तो जैसे आपकी ऐसी चाहत हो तो आपके ऊपर भगवान की शक्तियों की बर्शां होने लगी आप इसको महशूस कर सकते हो और इसी चक्रा से आपका सुक्षम शरीर बनता है कभी-कभी ध्यान में साधना में आपके साथ सुक्षम शरीर की बहुत बार बात हुई है सुक्षम शरीर अमारे अंतर से औरा निकल के अमारे इर्द गिर्दे घेरा बना लेती है और वो सूक्षम श्रीर सादू, संतों, महात्मों, सित्पुर्षों का बड़ा स्ट्रॉंग होता है, बच्चों का बड़ा स्ट्रॉंग होता है, तो जैसे जैसे आप साधना करते हो, आपका भी सूक्षम श्रीर अच्छा होने लगता है, सबसे पहले बिमारी जो आती है, वो तो सूक्षम श्रीर को आती है, सूक्षम श्रीर जुड़ा है भाव से, अमोशन से, यह चक्रा भी एमोशन का चक्र है, यह फीलिंग से जुड़ा हुआ है, जैसी जैसी आपकी फीलिंग है वैसा वैसा सूक्षम श्रीर बनता जाता है, आपकी फीलिंग है जलसी की, तो जलसी करने की तो सब शक्तियां आपका भड़ा करना शुरू कर देंगी कि यह आपके एक घेरा बन जाता है कि कुछ ऐसे पहले सबसे पहले मन में ही कोई बिमारी होती है न ऐसे मन का इस चक्रा का सुक्ष्म श्रीर से बहुत बड़ा रिलेशन है और मन हम में सबसे पावर्फुल है मन है कहां पर मन का आकार क्या है कोई नहीं जानता मन का दोस्तों कोई आकार नहीं है ईसे ही मन के उपर आत्मा है जो गटोर्ट करती है जो हमारी सैब चक्रा ज़िए उसका कैसी है कुछ पता नहीं को शुरू यह बहुत ani कशल्पा नहीं कि जिस रूप में देखोंगे वह आपको मिल जाएगा और यह तीनों यह आपके अंदर उसे जैसे आप गंदे होते जाते वो यह फेज सवी रहती है शवी रहती है सवी रहती है ऐसे जैसे सादरा करते हो तो प्रडैने शक्ति जागनेuhan लकत होके कि फुरे समर्पत होके उनके चबनों में लग जाएए आपको सब कुछ मिल जाएगा नुद्स हे दोस्तो ना मन का सुरूप आत्मा का सुरूप ना प्रमात्मा का सुरूप अभूंपा यह जै Daar हैं अब सर्जली तो ना सुक्ष्म श्रीर कहीं दिखेगा ना जे चक्रा कहीं दिखेगा ना आत्मा दिखेगी ना मन दिखेगा आप साधना करते करते सब कुछ पराप्त कर सकते हो और अपने जीवन को सफल कर सकते हो आप उबान के चर्णों में जा सकते हो बगवान के अन्भूतियां कर सकते हो शक्तियों के अन्भूतियां कर सकते हो और आप अपने दुखों से शुटकारा पा सकते हो सुखों को इंज्वाई कर सकते हो पर सब बात फीलिंग की है ते चक्रा के बारे मुझे बहुत से लोगो करो और पूरन संकल्प के संकल्प के लिए ही आपसे करवाता हूं संकल्प सिद्धी कराता हूं हुआ है तो शाद्रा में पूरा मन वचन करम भाव से चुड़ना और अपने एक इश्ट देव बनाओ जब तक एक इश्ट देव नहीं होंगे बात नहीं बढ़ेगी सभी शक्तियों का सहारा चाहिए पर इश्ट देव हमारे एक चाहिए श्वाश को अंदर लेना है रहा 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 है इसको कम से कम 20 टाइम करना है आप अपने इश्ट का ध्यान करें बुभान ब्रह्मा जी का मास्रस्वती जी का ध्यान करें सब शक्तियों का शुक्रिया करें ठैक्स करें आपका जो गोल है आपका जो संकल्प है उसके बारे विजिन करना शुरू करें संकल्प दोस्तों जिन्दिगी में बहुत जिरूरी है जब तक संकल्प नहीं है आपका गोल नहीं है आपका एम नहीं है तो कुछ नहीं हो पाएगा आप Chartered Plane करके भी बैठ जाएं पता इंहीं होगा कहा जाना है और वहां जा करना है तो बात नहीं बनेगी है। आप Cycle पह जा रहे हूं पता है कहा जाना है और वहां जा के क्या करना तो बात बन जाएगी कुछ आपने गोल को visualize करें अपने संकल्प को pictureise करें माता रानी ने भगवान ने पोसंकर पूरा कर दिया ऐसा महसूस करें पूर्ण रूप से अपने इश्ट के चर्णों में अपनी गुरुदेव के चर्णों में समर्पित हो जाएं आपका जो संकल्प आपका जो गोल पूरा हुआ है उसको उन्जोय करें संकल्प सदा प्राजेंट में लेना है गुरु महराज का अपने इश्ट देव का माता रानी का ठैक्स करें उन्होंने आपके संकल्प को पूरा किया आपके गोल को पूरा किया मियूर्पंक हुद्रा करेंगे गुरु मार्पंक हुआ है दिरे दिरे हाथ उठाएं, आंख को लें, हाथों को देखें गुरूरं ब्रह्मिएं, गुरूर विष्न, गुरूर देवोनिह श्वरार, गुरूर साक्षाद पर ब्रह्म our माँएं, गुरू महाराच बहुत बहुत खिर्पा करें आपे, आपको बहुत शक्ति दें, आगे बढ़ें, अच्छे सादुक मणें, अच्छी साधुना में और नेक्स्ट संडे को फिर आपके साथ डिसकस करेंगे और वियूर पांक बुद्रा के बारे में डिटेल जाने इसके लिए मैंने अलग से कुछ कहा हुआ है उसको जरूर सुने मां बहुत-बहुत कृपा करे फिर आपके भीत्र बैठी हुई उन शक्तियों को प्रमात्मात्य बहुत्यों को प्रणाम करता हूं जयावाद हादी